नमस्ते दोस्तों, ओलंपिक की दुनिया में आपका स्वागत है। चलिए आज एक साथ ओलंपिक के इतिहास में गोता लगाते हैं, प्राचीन ग्रीस से लेकर पेरिस 2024 तक। सबसे पहले बात करते हैं सात ईसा पूर्व की, जब ग्रीस में ओलंपिक खेलों की शुरुआत हुई। यूनान के देवता ज़ीउस को खुश करने के लिए हर चार साल में ये खेल होते थे। दौड़ भाग के साथ साथ संगीत, कविता और रंगमंच का भी मजा लोग लेते। 19वीं सदी के आखिर में बैरन पियरे डी कुबर्टिन ने पेरिस में पहली ओलंपिक कांग्रेस बुलाई। यहीं से शुरू हुए आधुनिक ओलंपिक खेल और फिर अप्रैल अठारह में एथेंस में पहला आधुनिक ओलंपिक हुआ। चौदह देशों से 241 खिलाड़ी आए थे। सुनो तो, पेरिस 1900 ओलंपिक में पहली बार महिलाओं ने भी हिस्सा लिया। ब्रिटेन की टेनिस खिलाड़ी चार्लोट कूपर पहली महिला ओलंपिक चैंपियन बनी। भारत की ओलंपिक यात्रा भी पेरिस 1900 से शुरू हुई, बस एक खिलाड़ी के साथ। 1920 में भारत ने अपना पहला आधिकारिक दल भेजा और फिर आया एम्स्टर्डम 1928 ओलंपिक, जहां भारतीय हॉकी टीम ने ध्यानचंद की कप्तानी में पहला गोल्ड मेडल जीतकर इतिहास रच दिया। इसके बाद लगातार 1936 तक तीन गोल्ड मेडल जीतकर भारत ने दुनिया में अपनी धाक जमाई। आजादी के बाद 1948 लंदन ओलंपिक में भारत ने अपना सबसे बड़ा दल भेजा और हॉकी में चौथा गोल्ड मेडल जीता। उन्नीस सौ बावन हेलसिंकी ओलंपिक में पहलवान केडी जाधव ने भारत को पहला व्यक्तिगत मेडल दिलाया। 2008 बीजिंग ओलंपिक में अभिनव बिंद्रा ने 10 मीटर एयर राइफल में भारत का पहला व्यक्तिगत गोल्ड मेडल जीतकर देश का नाम रोशन किया। 2012 लंदन ओलंपिक में भारत ने छह मेडल जीते। साइना नेहवाल, सुशील कुमार और मैरी कॉम जैसे खिलाड़ियों ने देश का मान बढ़ाया। टोक्यो 2020 में भी भारत ने सात मेडल जीते, जिसमें नीरज चोपड़ा ने भाला फेंक में गोल्ड मेडल जीतकर कमाल कर दिया। अब बात करते हैं पेरिस 2024 ओलंपिक की। इस बार भारत ने 16 खेलों में 117 खिलाड़ियों का अपना सबसे बड़ा दल भेजा है। सरकार ने भी इन खिलाड़ियों को सपोर्ट करने के लिए 470 करोड़ रुपए से ज्यादा खर्च किए हैं। दोस्तों, भारत का ओलंपिक सफर गर्व से भरा रहा है और पूरा यकीन है पेरिस 2024 में भी हमारे खिलाड़ी नई ऊंचाइयां छुएंगे। तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।